बच्चों, आज हम आपको आकृतियों के बारे में बताएंगे. वो भी गीद के मालन से. या देख रहे हैं? वे पिचस बनीगे हैं और सुम्रच बना उपार है, या चन्ता है, या करत्थि है, या घोणिया है, या जोड़िया है, या बुख है, या इसा है. अब देखे आप के पास बुक है ना, उसमें भी सब बनेनी है पिच्छस, तो आप में देखें लिए और गी मेरे साथ बोलेंगे तो जब बोलेंगे तो आपको याद हो जाएगा देखें मेरे पास कार्स्टी है, इसमें देखें सूरज है देखिए कि रोश्णी करना है गोल गोल है और ये देखिए पिर्बोदी करना है है ये दीदी कहती प्रत्वी गोर, अम्मा कहती प्रोटी गोर, हमने खाया गरम समोसा, उसमें देखे तीन को, उसको कहते है प्रत्वी गोर, मेरी पुस्तर सुन्दर सुन्दर, मेरी पुस्तर सुन्दर सुन्दर, उसमें देखे चार को, उसको कहते है चो को, सुरज गोर, चन्दा गोर, नाला जी की प्रत्वी गोर, दीदी कहती प्रत्वी गोर, अमा कहती रोटी कोर, हमने खाया गरम समोसा, उसमें देखे तीन को, उसको कहते है प्रत्वी कोर, मेरी उस तक सुन्दर सुन्दर, मेरी उस तक सुन्दर सुन्दर, उसमें देखे चार को, उसमें देखे चार को, उसको कहते है चार को,